अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम चौथा राइट पढ़ेंगे कि why reading is a human right, और ये पूरा राइट मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगी कि ये है क्या। तो सबसे पहले हम इसको रीड आउट करते हैं कि ये लंबा सा राइट क्या चीज़ है। Read text that mirror their experiences and languages provide windows into the lives of others and opens door into our diverse world. इसका मतलब ये हुआ कि हमें इस किस्म का रीडिंग मटेरियल बच्चों को प्रोवाइड करना है जिसमें कल्चरल डाइवर्सिटी मौजूद हो और वो ऐसे लोगों और ऐसे कल्चर्स को भी पढ़ सकें जो बुनियादी तौर पे उनके कल्चर नहीं हैं। अब यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट थिंग है डॉक्टर बिशप की, इसको पढ़ते हैं ये कितना इंटरेस्टिंग फैक्टर है। Readers are transported into the worlds of other people, subject, experiences and cultures they are reading. जब हम कोई ऐसी कहानी पढ़ते हैं जो हमारे कल्चर की नहीं है, किसी और कल्चर की है, तो हम एक्चुअली कहानी में एंगेज होके वहाँ पहुँच जाते हैं जहाँ हम पहले कभी भी नहीं होते। तो रीडिंग हमें एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती है, एक इंटरेस्टिंग, एक फैसिनेटिंग अपॉर्चुनिटी जिसमें हम दूसरों के कल्चर्स को, दूसरों की वैल्यूज़ को, दूसरों की डिफरेंट एस्पेक्ट को समझ सकते हैं। इसका हमें फ़ायदा क्या होता है? इसका फ़ायदा ये होता है कि जब हम मल्टीपल कल्चर को समझते हैं और हम ऐसे कल्चर में रहते हैं जहाँ डाइवर्सिटी हो, तो हम वहाँ बेहतर तरीके से लोगों को समझ के उनके साथ इंगेज हो सकते हैं और उनकी वैल्यूज़ को अप्रिशिएट कर सकते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम हमें क्या आती है, जिस किस्म की हम किताब चूज़ करते हैं जिसमें कोई कल्चर रिप्रेजेंटेशन हो, आ, उस किताब को हमें क्रिटिकली देखना पड़ता है कि आया इसके अंदर जिस कल्चर की रिप्रेजेंटेशन की गई है वो ठीक तरीके से की गई है, कहीं वो बायस तो नहीं है, कहीं उसके अंदर कोई और किस्म के इश्यूज़ तो नहीं है जो उस कल्चर को एक्चुअली रिप्रेजेंट नहीं कर रहे, या कोई पॉलिटिकल चीज़ तो उसके अंदर मौजूद नहीं है जो उस कल्चर को बुनियादी तौर पर गलत तरीके से रिप्रेजेंट कर रही है। तो जब हम बच्चों को किताबें देते हैं तो किताबें क्या करती हैं, एक अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो बच्चों के लिए खोल देती हैं, एक ऐसा टेक्स्ट खोल देती हैं जिसके थ्रू बच्चे जो हैं दूसरी दुनिया में जाते हैं और दूसरे कल्चर्स को पढ़ते हैं, देखते हैं, उसके साथ इंटेलेक्चुअली और इमोशनली इंगेज होते हैं। तो हमें स्टडीज़ क्या बताती हैं? स्टडीज़ हमें बताती हैं कि there is a reciprocal relationship between the knowledge of others and knowledge about your own self. बुनियादी तौर पे जब हम दूसरों के बारे में पढ़ते हैं तो हमें अंदाज़ा होता है कि हम खुद कौन हैं और हम अपने आप को और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं, और जितना हम अपने आप को बेहतर तरीके से समझ सकते हैं वो हमें एक और अपॉर्चुनिटी देती है ताकि हम दूसरों को बेहतर तरीके से समझ सकें। तो that's the reason it is a very important factor.
ये बच्चों का हक है कि उनको वो कहानियाँ दी जाएं जो उनकी मदर लैंग्वेज में है। आ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो उनकी फ़र्स्ट लैंग्वेज है, जो उनकी मदर लैंग्वेज है, उसमें उनको किताबें दी जाएं। और उसके बाद और ऐसी भी किताबें दी जाएं जो दूसरी languages में हैं पर वो ट्रांसलेट हुई हुई हों उसकी अपनी लैंग्वेज में। तो इसके अंदर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ हमारे पास आ जाती है हमारी डिजिटल रिसोर्सेज, जिसके थ्रू हम डिफरेंट ज़बानों की किताबों को डिजिटली ट्रांसलेट कर सकते हैं अपनी ज़बानों में और उनके कल्चर्स को, उनकी लोक कहानियों को, उनके बहुत से इम्पॉर्टेंट इंटरेस्टिंग फैक्टर्स को अपनी कहानियों में ट्रांसफॉर्म करके बच्चों तक पहुंचा सकते हैं, जिससे वो बच्चे पढ़ सकें। आ, इस टेक्स्ट की सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि बच्चे जो हैं बुनियादी तौर पे आ, वो अट्रैक्ट होते हैं उन लोगों की तरफ जो डिफरेंट कल्चर से बिलोंग करते हैं और उनकी अंडरस्टैंडिंग, उनकी रिस्पेक्ट उनके दिल में बढ़ती चली जाती है। एडवांटेज क्या है उन किताबों को पढ़ने का जो डिफरेंट कल्चर से आती हैं, जो डाइवर्स दुनिया से ताल्लुक़ रखती हैं, चाहे वो इमेजिनेटिव बुक्स हों, चाहे वो रियल इवेंट्स पे या रियल कल्चर्स के ऊपर बनी हुई किताबें हों, बच्चों के लिए एक्सेप्टेंस पैदा होती है लोगों को कबूल करने में, डिफरेंट एथनिक सोसाइटीज़ को कबूल करने में, अपने माशरे में रहने वाले डिफरेंट किस्म के कल्चर्स के लोगों को एक्सेप्ट करने में, उनकी वैल्यूज़ को एक्सेप्ट करने में, उनकी कहानियों को एक्सेप्ट करने में। और आ, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये बच्चों का हक है। क्या हक है बच्चों का? कि हर बच्चे को ये हक दिया जाए कि वो जिस कल्चर से बिलोंग करता है उस कल्चर की रिप्रेजेंटेशन की कहानियाँ मौजूद हों, ताकि उसको लगे कि मैं भी लिटरेचर में रिप्रेजेंट होता हूँ, ये मेरा कल्चर है, ये मेरी कहानियाँ हैं, ताकि बच्चे अपने माशरे में अपने आप को, अपने कल्चर को देख सकें और उनका कॉन्फिडेंस भी बूस्ट हो सके। ना सिर्फ दूसरों के कल्चर को पढ़ना इंपॉर्टेंट है, अपने कल्चर की रिप्रेजेंटेशन भी इंपॉर्टेंट है। तो ये वो हक है जो ये बताता है कि हमें ऐसी कहानियाँ बनानी है और उसे बच्चों तक पहुँचानी है जो आपके माशरे के जितने एथनिक ग्रुप हैं उनको रिप्रेजेंट कर रही हो, ताकि वो कॉन्फिडेंस महसूस करें और आपस में उनकी एक्सेप्टेंस जो है वो बेहतर तरीके से इंगेज हो सके।